Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। डार्क सर्कल्स की समस्या को दूर करने के आसान उपाय। जी हाँ दोस्तों, डार्क सर्कल्स मतलब आंखों के नीचे काले घेरे। दोस्तों, यह समस्या अब एक आम समस्या बनती जा रही है। यह समस्या ना तो सिर्फ महिलाओं में बल्कि पुरुषों में भी पाई जा रही है, जिसका मुख्य कारण तनाव होता है। दोस्तों, अगर कुछ और कारणों की बात करें तो कम सोना, कम पानी पीना, हार्मोन्स में बदलाव और हमारी बिजी लाइफस्टाइल, इसके अलावा जेनेटिक कारण भी हो सकते हैं। दोस्तों, यह डार्क सर्कल्स हमारी खूबसूरती में ग्रहण लगा देते हैं। आइए जानते हैं डार्क सर्कल्स को हम आसानी से कैसे दूर कर सकते हैं और फिर से वही खूबसूरती पा सकते हैं। आइए जानते हैं कुछ आसान से उपाय। दोस्तों, टमाटर डार्क सर्कल्स को दूर करने के लिए जादू की तरह काम करता है। दोस्तों, एक टमाटर लें और उसे घिस लें। घिसने के बाद उसका जूस निकाल लें। अब आप रुई की सहायता से अथवा हाथों से अपने डार्क सर्कल्स पर इसे लगा लें। इसे 10 मिनट के लिए लगा रहने दें। इसके बाद आप ठंडे पानी से आंखों को धुल लें। दोस्तों, धीरे-धीरे आप देखेंगे कि डार्क सर्कल्स ख़त्म होते जा रहे हैं। इस उपाय को आपको दिन में दो बार ज़रूर करना है। दोस्तों, दूसरा सबसे अच्छा उपाय है खीरा। दोस्तों, बहुत सारे लोग खीरे का इस्तेमाल डार्क सर्कल्स की समस्या को दूर करने के लिए करते हैं। दोस्तों, डार्क सर्कल्स की समस्या को दूर करने में खीरा बहुत उपयोगी साबित होता है। दोस्तों, आप एक खीरा लें, इसे गोल-गोल आकार में काट लें। अब इस टुकड़ों को आप आधे घंटे फ्रिज में ठंडे होने के लिए रख दें। इसके बाद इन टुकड़ों को अपनी आंखों पर रखकर 10 मिनट रहने दें। आप देखेंगे कि आपके डार्क सर्कल्स की समस्या बहुत ही जल्द दूर हो जाएगी। दोस्तों, आलू का रस डार्क सर्कल्स पर जादू की तरह काम करता है। दोस्तों, आप एक आलू लेकर उसको छीलकर घिस लें। घिसने के बाद उसका रस निकाल लें। अब इसके रस में कॉटन की बॉल्स डुबो दें। अब इन कॉटन की बॉल्स को 10 मिनट आंखों पर रखकर इसे वॉश कर दें। आप देखेंगे कि बहुत ही जल्द जड़ से ये आपके आंखों के डार्क सर्कल्स को ख़त्म करने में सहायक होगा। दोस्तों, संतरे के रस में कुछ बूंदें ग्लिसरीन की मिला लें और कुछ बूंदें गुलाब जल की डाल लें। इसको भी डार्क सर्कल्स पर लगाने पर आपके डार्क सर्कल्स बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाते हैं और आंखों के नीचे की स्किन में चमक आ जाती है। दोस्तों, यदि आपको आंखों पर ताजगी और डार्क सर्कल से मुक्ति पानी है तो आप गुलाब जल की कुछ बूंदें रुई पर गिराएं और उस रुई को गोल बनाकर आंखों पर रखें। ऐसा 10 मिनट करें, आप देखेंगे कि यह न सिर्फ डार्क सर्कल्स ख़त्म करता है बल्कि आंखों में एक अलग सी ताजगी भी देता है।
दोस्तों, यदि आप डार्क सर्कल्स को जल्द से जल्द दूर करना चाहते हैं तो हल्दी का इस्तेमाल ज़रूर करें। दोस्तों, एक चम्मच हल्दी में आप एक चम्मच दही मिलाएं, फिर इस पेस्ट को डार्क सर्कल्स पर लगाएं। दोस्तों, 10 मिनट आप इसे यूं ही छोड़ दें। इसके बाद गुनगुने पानी से धो लें। आप देखेंगे कि यह जादू की तरह काम करता है। दोस्तों, हल्दी में एंटीबायोटिक गुण पाए जाते हैं जो किसी भी दाग धब्बे को दूर करने में सहायक होते हैं। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।